Hello everyone, I am Mahak Soni. हम अपना chemical coordination and integration topic पढ़ रहे हैं, जिसमें हम अब तक एंडोक्राइन ग्लैंड्स के बारे में, हार्मोन्स के बारे में पढ़ चुके हैं। Hypothalamus, pituitary gland, pineal gland, हमारा thyroid gland, parathyroid gland, thymus, ये कंप्लीट हो चुका है। और अब हम adrenal gland और pancreas के बारे में आज पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करते हैं adrenal ग्लैंड से। सबसे पहले adrenal ग्लैंड हमारी बॉडी में वन पेयर होता है adrenal ग्लैंड का, मतलब जो दोनों किडनीज़ है, किडनीज़ के ऊपर आगे वाले पार्ट में कैप की तरह प्रेजेंट होती है adrenal ग्लैंड, जिसको आप एक डायग्राम के थ्रू समझ सकते हैं। ये हमारी दोनों किडनीज, तो किडनीज के ऊपर ये adrenal ग्लैंड्स हैं, इस तरह से होती हैं। और हमारी जो adrenal ग्लैंड्स हैं उसके दो पार्ट्स होते हैं, जिसमें मतलब मेनली जो adrenal ग्लैंड के टिश्यूज़ है वो दो, तो adrenal ग्लैंड के जो टिश्यूज़ होते हैं वो दो तरह के होते हैं, जिसमें अंदर वाले टिश्यू को बोलते हैं एड्रिनल मेड्यूला और बाहर वाले टिश्यू को बोलते हैं एड्रिनल कॉर्टेक्स। तो इसको आप एक केप की तरह समझ सकते हैं। जैसे सपोज करिए एक हमारी adrenal ग्लैंड है, तो उसमें जो ये अंदर वाला पार्ट है ये तो हमारा हो जाएगा एड्रिनल मेड्यूला, और जो ये इसकी पूरी कवरिंग है ये पूरी कवरिंग हमारी एड्रिनल कॉर्टेक्स हो जाएगी। तो हमारा जो एड्रिनल मेड्यूला होता है वो दो तरह के हार्मोन सिक्रीट करता है, एपिनेफ्रिन, एड्रीनालिन और नॉर एड्रीनालिन, नॉर एपिनेफ्रिन, और इन दोनों को मिलाकर के कंबाइन करके कैटेकॉलमिनस बोलते हैं। और अब हम देखते हैं एक एडिसन डिजीज़ दिया हुआ है हमारे एनसीईआरटी में, तो एडिसन डिजीज़ क्या होती है। तो जब एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन का हाइपोसिक्रीशन हो जाता है, एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन्स जो होते हैं वो मेनली कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म के लिए काम करते हैं। तो जब किसी को एडिसन डिजीज़ हो जाती है तो उसमें एड्रिनल कॉर्टेक्स के हार्मोन्स की कमी हो जाती है, हाइपोसिक्रीशन की वजह से कार्बोहाइड्रेट का मेटाबॉलिज्म इफेक्ट होता है, जिसकी वजह से हमको थकान महसूस होने लगती है, कमज़ोरी महसूस होने लगती है, तो इसको हम लोग एडिसन डिजीज़ बोलते हैं। देन एड्रिनल मेडुला के हार्मोन्स पर आते हैं। तो एड्रिनल मेडुला के जो हार्मोन है उनको इमरजेंसी हार्मोन भी बोला जाता है, fight flight of fear F three hormone के नाम से भी इनको जानते हैं। और हमारे ये जो हार्मोन्स है ये अलर्टनेस, अलर्टनेस प्रोवाइड करते हैं हमको। जैसा सपोज करिए कि हमने अचानक से कोई सांप देख लिया, तो उस टाइम पे आप जो भी रिएक्शन करेंगे, जो भी आपका रिएक्शन होगा वो किसकी, वो हमसे जो भी रिएक्शन होगा वो कराने वाले कौन होंगे, ये दोनों हार्मोन होंगे, एड्रीनालिन और नॉर एड्रीनालिन। तो उस टाइम पे जब हम लोग को सांप दिखा तो क्या क्या रिएक्शन हो सकते हैं। हमारी जो प्यूपिलरी होती है आइज़ की वो डायलेट हो जाती है, फैल जाती है, हमारी हार्ट बीट बढ़ जाती है, जो स्किन के हेयर्स होते हैं वो मतलब रोंगटे खड़े हो जाते हैं और हार्ट बीट अचानक से बढ़ जाती है। तो ये सारे जो हमारी बॉडी में जो भी हो रहा है वो सब एड्रीनालिन की वजह से हो रहा है, एड्रीनालिन और नॉर एड्रीनालिन की वजह से हो रहा है।
इन सब के साथ साथ जो हमारे हार्मोन है एड्रीनलिन और नॉर एड्रीनलिन, वो ग्लूकोनियोजेनेसिस, ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजेनेसिस, प्रोटियोलाइसिस और लाइपोलाइसिस को भी स्टिमुलेट करते हैं। अब देखते हैं हम लोग जो वर्ड्स मैंने बोले उनका मतलब आपको बताती हूँ मैं। ग्लाइकोजेनेसिस, ग्लाइकोजेनेसिस मतलब ग्लाइकोजन का बनना, ग्लूकोनियोजेनेसिस मतलब ग्लूकोज का बनना विदाउट कार्बोहाइड्रेट, लाइपोलाइसिस मतलब फैट का टूटना और प्रोटियोलाइसिस मतलब प्रोटीन का टूटना। अब हम आते हैं एड्रिनल कॉर्टेक्स में। तो जो एड्रिनल कॉर्टेक्स है उसमें मेनली तीन पार्ट्स होते हैं, मतलब तीन लेयर्स होती है, जिसमें सबसे अंदर वाली लेयर हमारी होती है zona reticularis, then zona fasciculata, then third zona glomerulosa. और एड्रिनल कॉर्टेक्स के जो हार्मोन्स हैं, एड्रिनल कॉर्टेक्स कई तरह कई तरह के हार्मोन रिलीज़ करता है और इसके जो हार्मोन्स हैं उन सबको मिला के कॉमनली हम लोग कॉर्टिकॉइड्स बोलते हैं। और कॉर्टिकॉइड्स में भी मेनली दो हम पढ़ेंगे, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स और मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स। तो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स वो होते हैं जो कि कार्बोहाइड्रेट के मेटाबॉलिज्म में इन्वॉल्व होंगे और मेन ग्लूको ग्लूकोकॉर्टिकॉइड हमारी बॉडी में होता है कॉर्टिसोल। Then mineralocorticoids, तो मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स में नाम से हमें पता लग रहा है कि मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स जो कि मिनरल्स के मतलब वाटर बैलेंस और इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस के लिए काम करेगा, इनको रेगुलेट करने का काम करता है मिनरलोकॉर्टिकॉइड। हमारी बॉडी में मेन मिनरलोकॉइड होता है एल्डोस्टेरोन। तो हमारे जो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स हैं वो ग्लूकोनियोजेनेसिस, प्रोटियोलाइसिस और लाइपोलाइसिस की प्रोसेस को स्टिमुलेट करने का काम करते हैं। उसके साथ साथ अमीनो एसिड के सेलुलर अपटेक और यूटिलाइजेशन को इनहिबिट करने का काम करते हैं। हमारा जो कॉर्टिसोल होता है वो कार्डियोवैस्कुलर कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम और किडनी के फंक्शंस को मेंटेन करने में भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड पर्टिकुलरली कॉर्टिसोल हमारा जो इम्यून रेस्पॉन्स है उसको सप्रेस करने का और एंटी इन्फ्लामेटरी रिएक्शन को प्रोड्यूस करने का काम करता है। उसके साथ साथ ये आरबीसी प्रोडक्शन को भी स्टिमुलेट करने का काम करता है। यहाँ पर याद रखना, हमने जो थायराइड हार्मोन पढ़े थे उसके हार्मोन्स भी आरबीसी फॉर्मेशन में काम करते हैं और हमारा जो कॉर्टिसोल है वो भी आरबीसी फॉर्मेशन में के लिए आ, मतलब स्टिमुलेट करता है आरबीसी फॉर्मेशन के प्रोसेस को। अब हम आते हैं एल्डोस्टेरोन पर। एल्डोस्टेरोन जो है वो मेनली रीनल ट्यूब्यूल्स पर काम करता है और सोडियम और वाटर के रीअब्जॉर्प्शन और पोटेशियम आयन और फॉस्फेट आयन के एक्सक्रीशन में काम करता है। तो इस तरह से जो हमारा एल्डोस्टेरोन है वो electrolyte, body fluid volume, osmotic pressure और बीपी को मेंटेन करने में हेल्प करता है। हमारा एड्रिनल कॉर्टेक्स बहुत थोड़े से अमाउंट में एंड्रोजेनिक स्टेरॉइड का भी सिक्रेशन करते हैं, जो कि प्यूबर्टी के टाइम पर एक्सियल हेयर, फेशियल हेयर और प्यूबिक हेयर्स की ग्रोथ करवाने में रोल प्ले करता है। अब हम pancreas पढ़ेंगे, पर उससे पहले आप एक छोटा सा एनिमेटेड वीडियो से देखो कि adrenal gland एक्चुअल में कैसी दिखती है और कहाँ पर प्रेजेंट होती है।
तो अब हम स्टार्ट करेंगे pancreas. Pancreas एक मिक्स्ड ग्लैंड होती है। मिक्स्ड ग्लैंड मतलब ये एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन दोनों ग्लैंड की तरफ वर्क करती है। इसका केवल वन से टू परसेंट पार्ट ही एंडोक्राइन होता है और एक नॉर्मल ह्यूमन में one, one to two million islets of Langerhans होंगे। हमारा जो पेनक्रियाटिक टिश्यू है उसका जो एंडोक्राइन वाला पार्ट है उसको आइसलेट्स ऑफ लैंगरहैंस बोलेंगे। और हमारा जो pancreas है वो कुछ इस तरह से लोकेटेड होता है। हमारा ये स्टमक और स्टमक में इस साइड में, मतलब स्टमक, स्टमक का ये वाला लेफ्ट वाला साइड, तो लेफ्ट साइड में स्टमक के यहाँ पर pancreas प्रेजेंट होता है। ठीक है, हमारा जो pancreas है उसमें मेनली दो सेल्स होती हैं, अल्फा सेल्स और बीटा सेल्स। जो अल्फा सेल है वो रिलीज़ करेगी ग्लूकेगॉन हार्मोन और जो बीटा सेल्स है वो रिलीज़ करेगी इंसुलिन हार्मोन, और दोनों ही हार्मोन नेचर में पेप्टाइड होते हैं। अब ग्लूकेगॉन हार्मोन का फंक्शन पढ़ते हैं। तो ग्लूकेगॉन हार्मोन जो है उसका मेन काम होता है कि वो ब्लड शुगर लेवल को बढ़ाता है, मतलब ब्लड में ग्लूकोज को बढ़ाता है। तो ये सारे वो काम करेगा जिससे कि ग्लूकोज बने, जैसे ग्लाइकोजिनोलाइसिस मतलब ग्लाइकोजन का टूटना ग्लूकोज में, जो कि कहाँ पर होगा, हिपेटोसाइट्स में। मतलब मेनली ये भी हिपो-, हिपेटोसाइट सेल्स पर वर्क करता है, हिपेटोसाइट पर वर्क करता है और वहाँ पर ग्लाइको, ग्लाइकोजिनोलाइसिस की प्रोसेस करवाता है। Then ये ग्लूकोनियोजेनेसिस करवाएगा, ग्लूकोजेनेसिस की प्रोसेस करवाएगा और ग्लूकोज के सेलुलर अपटेक और यूटिलाइजेशन को रोकेगा। तो इस तरह से जो, अ, ग्लूकेगोन है वो एक हाइपरग्लाइसीमिक हार्मोन है। Then insulin, insulin जो है वो ग्लूकोज होम्योस्टेसिस को रेगुलेट करने का काम करता है। मतलब इंसुलिन का मेन काम होता है कि वो ग्लूकोज को, मतलब जो हमारा ब्लड है, ब्लड में ब्लड शुगर लेवल नहीं बढ़ने दे। तो ग्लूकेगोन और इंसुलिन दोनों एक दूसरे के अपोजिट काम करते हैं, पर दोनों साथ मिलकर के ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल में रखते हैं। तो वापस इंसुलिन पर आते हैं। तो इंसुलिन का मेन काम होता है कि ग्लूकोज को किसी ना किसी तरह से यूज़ कर लिया जाए। तो ग्लूकोज का जो सेलुलर अपटेक है ये इसको, अ, इंड्यूस करेगा, इसको बढ़ाएगा। और जो हमारा ग्लूकोज को बनाने वाला प्रोसेस जो ग्लूकेगोन में हो रहा था उसको यहाँ पर, उसको यहाँ पर तोड़ने का काम करेगा, मतलब ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनाने का काम करेगा। और ये हमारा जो इंसुलिन हार्मोन होता है वो मेनली हिपेटोसाइट्स और एडिपोसाइट्स, एडिपोसाइट पर काम करता है। हिपेटोसाइट मतलब लिवर सेल्स और एडिपोसाइट मतलब एडिपोज की सेल्स। तो इस तरह से ग्लूकेगोन और इंसुलिन दोनों मिलकर के ब्लड शुगर लेवल को रेगुलेट करते हैं, कंट्रोल में रखते हैं। अब एक हम पढ़ते हैं डायबिटीज़ मेलाइटस डिसऑर्डर क्या होता है। तो जब इंसुलिन हार्मोन की कमी हो जाती है या फिर हम बोल सकते हैं कि हाइपरग्लाइसीमिया बहुत ज़्यादा टाइम तक, बहुत ज़्यादा टाइम तक रह जाता है, तो उसकी वजह से डायबिटीज़ मेलाइटस हो जाती है। इस डिजीज़ में यूरिन के साथ में ग्लूकोज निकलने लगता है और हार्मफुल कीटोन बॉडीज़ बनने लगती हैं और इंसुलिन के थ्रू, इंसुलिन थेरेपी जो है उसके थ्रू इसका सक्सेसफुली ट्रीटमेंट पॉसिबल है। तो अब हम एक बार pancreas का एनिमेटेड वीडियो देख लेते हैं जिससे हमें पता लगे कि pancreas कैसा होता है। तो अब आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि adrenal gland के बारे में, pancreas के बारे में, और नोट्स की आप लोग चिंता मत करिए, वो मैंने आप लोगों के लिए ऑलरेडी प्रिपेयर करके रखे हैं। एक दो दिन में मैं अपने telegram channel का लिंक डाल दूँगी और वहाँ से आप अपने नोट्स ले सकते हैं। तब तक के लिए अच्छे से पढ़िए, वीडियो को सिर्फ फोकस्ड होकर सुनिए, और अगर आपको कुछ लगता है इंपॉर्टेंट नोट करने का तो पहले आप पूरा वीडियो देखिए, उसके बाद सेकंड टाइम जब आप वीडियो देखें तो वहाँ पर उसको पॉज करके जो भी इम्पोर्टेंट आपको पॉइंट्स लगे उसको लिख लें। और आज, आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, इससे आपको कोई वैल्यू मिली हो तो प्लीज़ लाइक, लाइक करें। अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.